cryptocurrency की दुनिया में toekn और कॉइन के बीच में डिफरेंस लोग नहीं कर पाते हैं। लोग समझते हैं कि कॉइन और toekn दोनों एक ही चीज़ है। जो लोग toekn परचेज करते हैं वो समझ रहे हैं वो एक cryptocurrency परचेज कर रहे हैं, एक कॉइन परचेज कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों के लिए दोनों के बीच डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। और आप समझ लीजिए कि आखिर toekn जो होता है वो और इसके अलावा cryptocurrency होता है वो, इस दोनों के बीच डिफरेंस क्या होता है। दोस्तों ये जो कॉइन हम लोग कहते हैं वो cryptocurrency होता है, जो crypto कॉइन भी कहा जाता है। यहाँ पे टर्म आता है crypto और crypto के बाद आता है crypto coin and crypto token. Crypto coin क्या होता है? crypto कॉइन जो होता है वो नेटिव एसेट होता है। कौन सा एसेट? डिजिटल एसेट होता है। वो cryptocurrency का होता है जिसका अपना खुद का ब्लॉकचेन होता है। जैसे, जैसे कि bitcoin है, bitcoin ब्लॉकचेन पे बीटीसी जो है कॉइन है वो चल रहा है। इथेरियम जो नेटवर्क होता है, इथेरियम का अपना जो ब्लॉकचेन है उसके ऊपर इथेरियम ईटीएच जो चलता है वो चल रहा है। तो ऐसे ही करके जिसका अपना नेटिव जो है ब्लॉकचेन पे बेस्ड अपना कॉइन है वो हुआ crypto कॉइन या cryptocurrency. और जिसका अपना खुद का ब्लॉकचेन न हो करके जो सेकेंडरी मतलब कि दूसरे के ब्लॉकचेन पे निर्भर रह करके वो अपने आप का एक नया डिजिटल एसेट बनाता है वो कहलाता है toekn. जैसे अगर एक एग्जांपल लिया जाए तो आजकल बहुत ज़्यादा फेमस sta token है, इसका खुद का अपना ब्लॉकचेन बेस्ड नहीं था, जिसके कारण ये toekn बना करके एक डिजिटल एसेट बनाया गया। अब अगर इसको अगर real life में अगर देखा जाए कि दोनों के बीच मेजर डिफरेंस क्या होता है कॉइन और toekn के बीच में, तो अगर आपके पास घर होगा तो उससे रिलेट कर सकते हैं। जैसे किसी का अगर अपना घर होता है तो वो खुद जो है अपने घर में रह भी सकता है, लेकिन उसकी प्रॉब्लम ये है कि उसका सारा मेंटेनेंस, सारा सिक्योरिटी, सब कुछ शुरू से लेकर के कैसे घर बनाना है, जमीन खरीदना है, कैसा स्ट्रक्चर होना चाहिए, कैसा डिजाइन होना चाहिए, कितना पे कौन सा मटेरियल डालना है, इतना से लेकर के बाद में घर में रहेंगे तो उसका सिक्योरिटी का ध्यान कौन रखेगा, जितने भी लीगल प्रॉब्लम होंगे उसका ध्यान कौन रखेगा, मतलब सारा का सारा जो है समाधान खुद से करना और फिर उस घर में रहना एक अलग मैटर होता है। इसको एज ए कॉइन समझ सकते हैं, इसको एज ए cryptocurrency समझ सकते हैं। लेकिन जब आप कहीं और जाते हैं, दूसरे जगह जाते हैं, तो आप किसी के घर को किराया पे ले लेते हैं, रेंट पे ले लेते हैं। आप सिर्फ जो रेंट है वो पे करते हैं, बाकी का सारा झंझट जो है वो जो है ऑनर है, जो इसका मकान है वो देखता रहता है। तो इसको एज ए toekn समझ लेते हैं कि किसी दूसरे ब्लॉकचेन पे बेस्ड अगर कोई डिजिटल एसेट बनाता है तो वो toekn रहता है, बाकी का काम ब्लॉकचेन वाले अपना समझते रहे। real life में अगर देखा जाए cryptocurrency का इस्तेमाल और toekn का इस्तेमाल कहाँ पे हो सकता है, real life में बताया जाए तो इसका इस्तेमाल cryptocurrency का हो सकता है मीडियम ऑफ एक्सचेंज के रूप में हो सकता है, क्योंकि ये अपने आप में एक ब्लॉकचेन है तो इसका जो है मल्टीपल यूजेज हो जाएगा टेक्नोलॉजी के दुनिया में, ठीक है ना। यहाँ पे जो है ट्रांजैक्शन के लिए देखा जाएगा, वेरिफिकेशन के लिए देखा जाएगा, लेकिन यहीं पे अगर toekn की बात कहा जाए तो इसका इस्तेमाल real life में कोई भी चीज जो है, जैसे कि मान लीजिए, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, हम लोग जब किसी रेस्टोरेंट में या होटल में जाते हैं ना, तो बिलिंग काउंटर पे जाते हैं, पैसा देते हैं, toekn लाते हैं और toekn ला करके आप आराम से बैठे रहते हैं। अगला उसका बंदा आता है, toekn लेता है, वो समझ जाता है कि अच्छा ये सामान ला के देना है, उतने प्राइस का आपको मिल जाता है। तो toekn का इस्तेमाल कैसे वहां पे real life में हो गया? तो ऐसे ही toekn का इस्तेमाल real life में लेन देन करने के रूप में किया जा सकता है। वहां पे एज ए आपके पास इतना toekn है, अब वो कोई कंपनी, जैसे मान लीजिए कोई सोशल मीडिया website बनाया, ऐसे समझिए अगर toekn का इस्तेमाल समझा जाए तो ब्लॉकचेन बेस्ड कोई सोशल मीडिया website बनाया और उस website पर उसने कहा कि पार्टिकुलर toekn का इस्तेमाल करिएगा तो मेरा प्रीमियम फीचर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे भी नहीं समझे, चलिए और मैं अच्छे से समझाता हूँ। टेलीग्राम का इस्तेमाल मैं आपको समझाऊंगा तो शायद इससे बेहतर ढंग से समझ पाइएगा। टेलीग्राम में एक नॉर्मल जो है फ्री फीचर भी है और प्रीमियम फीचर भी अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो। अगर टेलीग्राम कल के डेट में कह दे कि मुझे कोई पार्टिकुलर toekn दो तो मैं आपको प्रीमियम फीचर दूंगा, वो प्रीमियम फीचर देने के लिए वो toekn का इस्तेमाल करना शुरू कर जाए तो जिस जिसके पास वो toekn रहेगा उस toekn का इस्तेमाल करके वो प्रीमियम फीचर ले सकता है। अब वो toekn भी ट्रेड होना शुरू हो जाता है, तो कोई सस्ते में कोई toekn खरीद के रखा हुआ है और उसका रियल में अगर इस्तेमाल होना शुरू हो गया किसी भी प्रोडक्ट में और कोई कंज्यूमर आके उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना शुरू कर दे तो उस toekn की जरूरत पड़ेगी और इस अनुसार से उस toekn का प्राइस होता है। सीधी बात समझ लीजिए कि हमारे आपके दुनिया में real life में अगर कोई प्रैक्टिकली चीज में अगर कोई चीज लेन देन करना है और वहां पे एज ए toekn का इस्तेमाल, crypto ब्लॉकचेन का इस्तेमाल करना चाहे तो toekn ले सकता है और toekn का इस्तेमाल करके, चूंकि toekn बना हुआ है किसी न किसी ब्लॉकचेन पे और चूंकि यहाँ पे पूरी तरह से सिक्योर है, डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, तो ऐसे कंडीशन में toekn का इस्तेमाल किया जा सकता है। सिनेमा घर में जो है हम लोग टिकट लेने जाते हैं तो अगर toekn लगा दिया जाए तो वहां पे भी टिकट के रूप में toekn का इस्तेमाल किया जा सकता है। कहीं पे जो वोटिंग किया जाता है तो वहां पे भी किया जा सकता है, मतलब मल्टीपल यूजेज है। और खासकर toekn का इस्तेमाल जो है डी ऐप जो है उसके बनाने के लिए किया जाता है। तो आप इतना सा समझ लीजिए कि हमारे पब्लिक के यूज के लिए जो भी एप्लीकेशन बनेगा वो एज ए toekn को लेकर के और ब्लॉकचेन बेस्ड सिस्टम का इस्तेमाल करके बनाया जा सकता है। लेकिन ये जो कॉइन होता है, ये जो cryptocurrency होता है, ये अपने आप में सब कुछ होता है और इसी का इस्तेमाल करके toekn आगे काम करते रहता है। इतनी बात से आप सहमत हो गए ना। कल के डेट में मान लीजिए फेसबुक है और फेसबुक ये अनाउंस करे कि मेरा एक पार्टिकुलर फेसबुक अपना ब्लॉकचेन पे कोई डेवलप कर ले और कोई वहां पे कॉइन बना ले, और कॉइन ही ना बना ले, साथ साथ toekn भी बना ले और कहे कि देखिए फेसबुक पे जो वेरीफाइड जो ब्लू टिक लग रहा है ना, या Instagram पे जो ब्लू टिक लग रहा है, इसके लिए आपको जो है इस toekn का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो उसी toekn का इस्तेमाल होगा और उस toekn का प्राइस बढ़ेगा। अब यहाँ पे मैं एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ, यहाँ तक वीडियो देख लिए। कुछ लोग जो है STA token में जो इस्तेमाल कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, मैं बार बार STA token पे वीडियो बना रहा हूं और बता रहा हूं लोगों को कि देखिए इसका प्राइस बढ़ेगा कब? जब इसका real life में कोई इस्तेमाल बढ़ेगा, कोई प्रोडक्ट रहेगा और उस प्रोडक्ट को आप हम जैसे लोग इस्तेमाल करेंगे, तो उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के लिए जो चाहिए, जो चीज चाहिए, वो अगर मैंडेटरी कर दे कि STA token चाहिए तभी तो प्राइस बढ़ेगा, नहीं तो कुछ भी है। अगर मान लीजिए ये लेंस है, लेंस का ये कवर है, मैं कहूं कि इसका दाम सौ रुपये है। अब इसका कोई इस्तेमाल अगर न रहे, अगर कोई इस्तेमाल आपके लायक नहीं है, तो सौ रुपये क्या, एक रुपये क्या, एक पैसे भी आप नहीं देंगे। लेकिन यहीं पे सबके घरों में कैमरा मैंडेटरी हो जाए और कैमरा जो है वो लेंस लगे और लेंस के ऊपर जो है लेंस का कवर जरूरी हो जाए, तो इसका जो इस्तेमाल बढ़ जाएगा, इसका यूजेज बढ़ जाएगा। अब भले ये शुरू में रद्दी का भाव क्यों ना हो, ये प्रीमियम हो जाएगा, प्रीमियम इसका प्राइस ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन अगर मैं अपने यूज के लिए पार्टिकुलर कोई इस्तेमाल नहीं है, एक आदमी इस्तेमाल करे, इसका दाम मैं कितना भी कुछ भी रख दूं, लोग सस्ते में भी नहीं खरीदेंगे। हमेशा याद रखिए, इन्वेस्टमेंट की दुनिया में, बिजनेस के दुनिया में डिमांड एंड सप्लाई का खेल होता है। अगर डिमांड बढ़ा, सप्लाई कम हुआ, प्राइस हाई होगा। अगर सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड है ही नहीं, प्राइस डाउन हो जाएगा। तो हमेशा आप अपने कमाए हुए मेहनत के पैसे को crypto के दुनिया में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पहले ये चीज़ रिसर्च कर लीजिए कि उस cryptocurrency, crypto कॉइन या टोकन का इस्तेमाल जो है कहीं पे फ्यूचर में होने वाला है या नहीं होने वाला है। कहीं ऐसा तो नहीं कि मार्केटिंग के दुनिया में लोग न्यूज बना बना के एक हाइप बनाए हुए हैं और एक जो बंदा है पहले से वो टोकन रखे हुए हैं या cryptocurrency रखे हुए हैं और इसके बाद इंतजार कर रहे हैं लोग हाइप बने, ज़्यादा से ज़्यादा उसका डिमांड बढ़े, प्राइस जब हाई हो वो सेल करके निकल जाएगा। STA की दुनिया में ऐसा हो रहा है, देखने को मिल रहा है, इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, लोगों को अवेयर कर रहा हूँ। और सिर्फ STA की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मल्टीपल token अभी मार्केट में सर्कुलेट हो रहे हैं, सब जगह कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट हो रहा है और इंडियन लोग आंख मूंद करके इन्वेस्ट कर।